इस वीडियो में मैं आपको रस छंद अलंकार पूरा बता दूंगा, क्योंकि आज आपके पेपर में आएगा, कुछ घंटे बाकी है सर। इसके पहले छह नंबर पक्का करके जाइए। मैं आपसे प्रॉमिस किया था कुछ घंटे पहले मैं आपको हर एक टॉपिक कंप्लीट करवा दूंगा, जैसे रस छंद अलंकार एकदम धुआं धुआं, पेपर में आग लगाना है, कसम खाओ सर उनकी, लगा देंगे, लेकिन आपको उनकी कसम है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है सर। किसकी सर, किसकी गुरुजी? एग्जामिनर चाचा खिला दे क्या? नहीं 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 गुरुजी बवाल हो जाएगा, गुरुजी बवाल हो जाएगा। और एकदम एकदम शांत मन से जाइएगा पेपर देने के लिए, बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, हम टाइम नहीं बर्बाद करेंगे, सीधा अपने काम पे आते हैं, ठीक है ना। पूरा पूरा बताएंगे तरफ से, देखिएगा, देखिए चौपाई, दोहा, सोरठा, कुंडलियां सब कुछ बताएंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है। सबसे पहले सर अलंकार का हम एक एक करके सब कुछ पढ़ेंगे, ठीक है ना, एक तरफ से पढ़ेंगे। सबसे पहले anupras alankar. सर anupras alankar क्या होता है? वर्णों की आवृत्ति को अनुप्रास कहते हैं, अर्थात समान वर्ण बार बार आवृत्त होती है तो वहां anupras alankar होता है। जब वर्णों की आवृत्ति को anupras कहते हैं और जब समान वर्ण बार बार आते हैं तो अनुप्रास होता है। उदाहरण के लिए तरिणी तनुजातर तमाल तरुवर बहुछाए रघुपति राघव राजा राम। बहुत ज्यादा तेज नहीं बोलेंगे क्योंकि हालत खराब हो चुकी है, सुबह सुबह से पढ़ाते पढ़ाते दर्द हो रहा है। स्पष्टीकरण, इन उदाहरणों के अंतर्गत प्रथम में त और द्वितीय में र वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई से इसलिए anupras alankar है, ठीक ना। yamak alankar सर, यमक का अर्थ है युग्म या जोड़ा। इस प्रकार जहां एक शब्द समूह एक से अधिक बार प्रयोग हो किंतु सबका अर्थ प्रत्येक बार भिन्न भिन्न हो, वहां पर yamak alankar होता है। ओके, इसे इंसर्ट कर लीजिए। उदाहरण के लिए पक्षी पर छीने ऐसे परे पर छीने भी तेरी बर छीने बर छीने है खलन की। स्पष्टीकरण, उपयुक्त उदाहरण पर पर छीने तथा बर छीने दो भिन्न भिन्न अर्थ हैं। पंख कटे, पर छीने मतलब पंख कटे, बर छीने मतलब दूसरे द्वारा छिड़ किए गए एवं बल शत्रु या हाथ पर काटे गए सैनिक और बर्छी नामक हथियार, अतः यहाँ पे yamak alankar है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, आज पेपर में छापना है। उसके बाद श्लेष अलंकार। सर क्या होता है? जहाँ किसी शब्द में एक बार प्रयुक्त होने पर उसके एक या एक से अधिक अर्थ होते हैं वहां पर श्लेष अलंकार होता है, ठीक है। उदाहरण के लिए स्वाति घटा घर राति मुक्ति पानी सौपुरी कंधव आवत झुकती शुभ्र आभा रुचि रुचि रूरी। स्पष्टीकरण, उदाहरण में मुक्ति पानी में श्लेष है, इसके यहाँ दो अर्थ हैं, मोतियों की आभा और मोक्षदाहिनी शक्ति, अतः यहाँ पे श्लेष अलंकार है सर। upma alankar देख सकते हैं, पेपर बार बार रिपीट है। जहां उपमेय में उपमान में से किसी धर्म के आधार पर समानता या तुलना की गई हो वहां पर सर upma alankar होता है। उदाहरण के लिए अंग अंग नग जगमगत दीप शिखा सीधे दिया बढ़ाए हूं रहे बढ़ो उजारो गेह। स्पष्टीकरण, उदाहरणों में उपमेय नायिका की गहनों से जगमगाती देह की दीपक से जगमगाती लौ से समानता स्थापित की गई है, अतः यहाँ पे upma alankar है।
rupak alankar सर क्या है? जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो वहां rupak alankar होता है। उदाहरण के लिए बीती भी विभावरी जग जागरी, अंबर पनपट में डूब रही, तारा घट ऊषा नागरी, याद कर लीजिए, ठीक है ना। अगला है आपका स्पष्टीकरण। इसमें उपमेय में उ, उ, मतलब उपमेय उषा में नायिका का आरोप किया गया है, अतः यहाँ पे rupak alankar है। उत्प्रेक्षा alankar क्या है? जहां उपमेय में उपमान की संभावना की जाती है वहां उत्प्रेक्षा alankar है। उत्प्रेक्षा को व्यक्त करने के लिए प्रायः मनु, मानहु, म, मानो, जानहु, जानो आदि वाचक शब्द का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए मंजू में चक मृदुल तनु, अनुहरत भूषण भरनी, मनहु सुभग सिंगार शिशु, तरु फरयो अद्भुत फरनी। स्पष्टीकरण, यहाँ पर श्री कृष्ण के बाल शरीर पर श्रृंगार के बाल वृक्ष की सुंदर आभूषणों पर अद्भुत अद्भुत फलों की संभावना की गई है, अतः इस पंक्ति में उत्प्रेक्षा alankar है। उसके बाद आपका क्या आएगा सर जी, यहाँ पे आपका छंद आएगा, ठीक है ना, छंद आएगा। अब देखिए सर चौपाई, सबसे पहले चौपाई परिभाषा। सर चौपाई परिभाषा क्या होती है याद रखिएगा, लघु गुरु अपना मात्रा लगा लेंगे, ठीक है ना। मैं आपको परिभाषा बताऊंगा उदाहरण। चौपाई सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं सर। कितने चरण होते हैं सर? चार चरण होते हैं। प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। अंत में लघु और सर क्या होता है, गुरु होता है। उदाहरण के लिए सर क्या होता है, उदाहरण के लिए सर क्या है, तो निरख सिद्ध साधक अनुरागे सहज स्नेह सराहन लागे। दोहा सर क्या होता है, परिभाषा क्या है, यह अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं तथा सम चरणों के अंत में गुरु और क्या होता है सर, लघु होना चाहिए। उदाहरण के लिए श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार बर्नव रघुबल विमल जसु जो दायक फल चार। ओके, सोरठा सर क्या है, यह अर्ध सममात्रिक छंद है। इसके प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं और द्वितीय एवं चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। पहले और तीसरे चरण के अंत में सर क्या होता है, लघु और गुरु होता है। उदाहरण के लिए बंदव गुरु पद पंक, बंदव गुरु पद कंज, कृपा सिंधु नर नू नर रूप हरि, महामोह तम पुंज, जासु बचन रविकर निकर। ओके, सौ नंबर बिल्कुल आप पक्का की जो टारगेट है आपका, बहुत मैं फास्ट बताया हूँ, बहुत मैंने फास्ट इसमें बताया है, आप रटिए, टाइम नहीं है, बर्बाद नहीं करना है, ठीक है ना। चलिए कुंडलनिया संध, कुंडलनिया क्या होता है, यह विषम मात्रिक छंद है, इसमें छह चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में सोलह चौबीस मात्राएं होती हैं। आदि में एक दोहा होता है और बाद में एक रोला होता है, जोड़कर कुंडलनिया छंद बनता है। ओके।
उदाहरण के लिए, साई बैर न कीजिए, गुरु पंडित कवियार, बेटा बनिता पौरिया, यज्ञ करावन हार, यज्ञ करावन हार, ओके? उसके बाद आपका रस आएगा। रस आपके पाँच रहेंगे, श्रृंगार रस, करुण रस, वीर रस, हास्य रस। दिखाई दे रहा है ना आपको? वही देख रहा था मैं अपने उसमें कंप्यूटर में। चलिए, सबसे पहले सर श्रृंगार रस। सर क्या होता है? जब नायक और नायिका के मन में संस्कार रूप में स्थित रति या प्रेम जब रस की अवस्था में पहुंचकर आस्वादन के योग्य हो जाता है तो वहाँ पर श्रृंगार रस कहलाता है। अस्थायी भाव, श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या होता है? रति होता है। श्रृंगार कितने प्रकार के होते हैं? संयोग श्रृंगार होता है और वियोग श्रृंगार होता है। संयोग श्रृंगार क्या है? संयोग काल में नायक और नायिका की पारस्परिक रति को संयोग कहा जाता है। इसमें संयोग का अर्थ सुख की प्राप्ति करना है। उदाहरण के लिए, कर मुंदरी की आरसी प्रतिबिंबित पाई, पीठ दिए निधरक लखै, ईकटक दिठ लगाई। स्पष्टीकरण इन पंक्तियों में अस्थायी भावरति है। नायक आलंबन, नायिका आश्रय, अंगूठी के नग में पड़ने वाला प्रतिबिंब उद्दीपन, उस प्रतिबिंब को एकटक देखना अनुभाव है तथा नायिका का हर्ष हर्षित एवं निर्धड़क होना संचारी भाव। अतः इन पंक्तियों में संयोग श्रृंगार है। कोई दिक्कत? चलिए, वियोग श्रृंगार या विप्रलभ श्रृंगार भी कहते हैं। क्या होता है? एक दूसरे के प्रेम में अनुरक्त नायक और नायिका के मिलने का भाव विप्रलभ श्रृंगार होता है। उदाहरण के लिए, तुम उद्धव यह कहियो, उनसो हम और कछु ना ही जानती है, पिय प्यारे तिहारे निहारे, बिना अखिया दुखिया नहीं मानती है। स्पष्टीकरण आपको लिखना नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, स्पष्टीकरण मत लिखिएगा, ना टाइम है ना आपको लिखना है, ठीक है। वीर रस सर क्या होता है? युद्ध अथवा किसी कठिन कार्य को करने के लिए हृदय में जो उत्साह जागृत होता है उसे वीर रस की क्या होती है सर? निष्पत्ति होती है। मैंने भाई बहुत ही फास्ट कराया इसमें, जितने थे सब कुछ लपेट दिया मैंने, कोई दिक्कत तो नहीं ना? बच्चा कमेंट कर दे यार, कमेंट कर दे आ, कर दीजिएगा। और I humble request you are please I humble request you channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई, कर लीजिएगा, ठीक है ना। अभी मैं आपको एक बार स्क्रीनशॉट मरवा दूँगा। उदाहरण के लिए, सारी चतुरंग सैन अंग में उमंग धरी, सरजा शिवाजी जंग जीतन चलत है। अगला स्पष्टीकरण आपको नहीं लिखना, जरूरत ही नहीं है, छोड़ दो यार, पेपर में नहीं लिखना है, ठीक है ना। करुण रस क्या होता है सर जी? बंधु विनाश, बंधु वियोग, द्रव्य नाश अथवा प्रेमी के सदैव के लिए बिछड़ जाने से करुण रस की उत्पत्ति होती है। गुरुजी लवर हैं दोनों, लवेरिया एकदम हुआ है, अब बिछड़ गए गुरुजी, घर वाले जान गए, मार मार के गुरुजी दूर कर दिए, उसे क्या बोलते हैं सर जी? करुण रस सर बोलते हैं, ठीक है ना। उदाहरण के लिए, इस करुणाकलित हृदय में, इस करुणाकलित हृदय में अविकल रागनी बजती, क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती। ओके, स्पष्टीकरण नहीं लिखना है, कोई दिक्कत नहीं है। hasya Ras सर क्या होता है? वेशभूषा, वाणी चेष्टा आदि की विकृति को देखकर हृदय में विनोद का भाव जागृत होता है, वहां hasya Ras कहा जाता है। यही हास्य विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव को पुष्ट होकर hasya Ras में क्या होता है, हो जाता है सजी, परिणित हो जाता है, मतलब परिपक्व अवस्था को प्राप्त करता है। उदाहरण के लिए बिंद के बासी उदासी तपोव्रतधारी महाबिनु नारी दुखारे, गौतम गौतम तीय तरी तुलसी सो कथा सुनी भे मुनि वृंद सुखारे, है है शिला सब चंद्रमुखी पर से पद मंजुल कंज तिहारे, कीन्ही भली रघु नायक कजु करुणा करी कानन के पग उधारे। स्पष्टीकरण नहीं लिखना है, कोई दिक्कत नहीं। शांत रस क्या है? इस रस का स्थायी भाव निर्वेद है, जहां न दुख है, न सुख है, न द्वेष है, न राग है और न ही कोई इच्छा है, न कोई रक्षा है, न कोई इच्छा है, तो उस रस को मुनियों ने शांत रस कहा है। क्या बोला सर? शांत रस। उदाहरण के लिए कबहू कहो यही रहनी रहोंगो श्री रघुनाथ कृपाल कृपा ते संत सुभा गहवो, जय जथा लाभ संतोष सदा कहूं काहू सो कछु न चाहोगे, परहित निरत निरंतर मन क्रम वचन नेम नी व हव गौ। ठीक है ना, स्पष्टीकरण नहीं लिखना है। तो एक बार हम आपका स्क्रीनशॉट करवा दे रहे हैं, आप लोग कर लीजिएगा, पेपर में आएगा छाप देंगे। फास्ट रिवीजन, फास्ट रिवीजन तैयार है आप लोग? फास्ट रिवीजन के लिए सब तैयार है? बिल्कुल सब तैयार है। चलिए स्क्रीनशॉट मारना शुरू करिए, स्क्रीनशॉट सर मारना शुरू करिए। पहला anupras alankar मार लिए, anupras alankar का उदाहरण रट डालिए, स्पष्टीकरण नहीं लिखना है। yamak alankar, yamak alankar का उदाहरण। श्लेष alankar, श्लेष alankar का उदाहरण, स्पष्टीकरण छोड़ दीजिए। upma alankar, upma alankar का उदाहरण, स्पष्टीकरण छोड़ दीजिए, लिखने की जरूरत नहीं है। rupak alankar क्या होता है देख लीजिए, rupak alankar का उदाहरण, स्पष्टीकरण छोड़िए। उत्प्रेक्षा alankar, उत्प्रेक्षा alankar का उदाहरण। फिर यहाँ पे आपका चौपाई है उदाहरण, दोहा है उदाहरण, सोरठा है उदाहरण, कुंडलनिया है उदाहरण। फिर यहाँ पे रस चालू होता है, श्रृंगार रस, श्रृंगार रस देख लीजिए और श्रृंगार रस के प्रकार, ठीक है, स्पष्टीकरण छोड़िए। वियोग श्रृंगार, स्पष्टीकरण छोड़िए। वीर रस उदाहरण, करुण रस उदाहरण, करुण रस को देख लीजिए। और फिर आपका नेक्स्ट क्या है, उदाहरण है सर। hasya Ras, hasya Ras को देख लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, करना है तो, ठीक है ना। फिर यहाँ पे उदाहरण, शांत रस उदाहरण, स्पष्टीकरण नहीं करना का, बस यही रहा आपका। मैंने बहुत फास्ट रिवीजन कराया है, बारह मिनट में मैंने पूरा पूरा धुआं धुआं किया है। बिल्कुल आपके पास टाइम कम है और कम टाइम में सर हमें पूरा नंबर स्कोर करना है, इससे बाहर नहीं आएगा। पढ़ के जाओ, पढ़ के जाओ, इससे बाहर नहीं आएगा, गारंटी मैं लिख के दे रहा हूँ। शिवम आपको गारंटी लिख के दे रहा है, एक भी इससे बाहर नहीं आने वाला, ठीक है ना। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, वीडियो को लाइक करो, ठोक के लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।